हाय फ्रेंड्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल फसल फार्मर्स तक में आपका स्वागत है। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आज मैं आपको बताऊंगा लहसुन में जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे कब करें या कौन से अवस्था में करें, कितने दिन बाद स्प्रे करें, क्यों करें, क्या इसको खरपतवार नाशक के साथ इस मिक्स कर सकते हैं या कीटनाशक के साथ मिक्स कर सकते हैं क्या, उसके लहसुन में क्या फ़ायदे हैं, प्रति एकड़ स्प्रे कौन सी कंपनी का लेना हो, सावधानियाँ। किसान भाइयों, लहसुन अन्य फसल की जानकारी इस चैनल के माध्यम से किसानों तक पहुंचाते रहते हैं। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि आने वाले समय में ऐसी जानकारी आप तक पहुंचती रहे। तो किसान भाइयों, npk नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास या पोटेशियम भी बोल सकते हैं। तो अपन देखेंगे यदि फास्फोरस की जो इसमें मात्रा है बावन परसेंट और पोटेशियम या पोटास की चौंतीस परसेंट है। तो अपन देखेंगे यदि फास्फोरस की कमी रहेगी पौधे में तो क्या लक्षण दिखाई देंगे, उसकी पूर्ति करने के बाद अपने को पौधों में क्या प्रभाव दिखेगा ये भी अपन देखेंगे। किसान भाइयों, जब लहसुन की गांठें बन रही हो उस समय अपने को फास्फोरस का स्प्रे करना है। फास्फोरस जो है होता है जड़ों का विकास, आप देख सकते हैं इसकी कमी रह गई तो पौधा कैसा दिखेगा देख सकते हैं आप, पौधे छोटे रह जाएंगे, पत्तियों का रंग हल्का बैंगनी या भूरा हो जाता है। फास्फोरस की गतिशील होने के कारण पहले ये लक्षण पुरानी निचली पत्तियों में दिखते हैं। दाल वाली फसलों में पत्तियों में नीले हरे रंग का हो जाता है। तो अपन लहसुन की बात करेंगे, लहसुन में भी इस तरह का प्रकोप दिखाई देता है। पौधों में की जड़ों की वृद्धि व विकास बहुत कम होता है, वो कभी-कभी जड़ें सूखने लगती है। तो किसान भाइयों, जो लहसुन का पौधा है वो जड़ के माध्यम से ही हर पोषक तत्व लेता है। यदि जड़ें खराब हो जाएगी तो आप सोच सकते हैं पौधे पे क्या प्रभाव पड़ेगा। अधिक कमी में से तना गहरा पीला पड़ने लगता है, फल बीज का निर्माण सही ना होता है। इसकी कमी में आलू की पत्तियां प्याले के आकार की, दलहनी फसलों में पत्तियों के नीले रंग तथा चौड़ी पत्ती वाले पौधे में पत्तियों का आकार छोटा रह जाता है। और इसका स्प्रे करेंगे आप जो लहसुन में जो पीलापन आता है उससे भी छुटकारा हो जाएगा।
किसान भाइयों, ज़ीरो बावन चौंतीस यदि आपने स्प्रे करे, कर दिया तो इसका क्या लक्षण दिखाई देगा पौधों पे? फास्फोरस जड़ प्रणाली के विकसित करने में मदद करता है तो जड़ कमज़ोर होती है। फास्फोरस पौधों में स्वस्थ बीज निर्माण तथा बीजों के वजन बढ़ाने में मदद करता है। यह पौधे तने तथा डंठल को मजबूत करता है। फास्फोरस पौधे में नए फूल फल बनने में मदद करता है। जैसे कंद का विकास होगा तो कंद में लहसुन में ये विकास करेगा, कंद में। फास्फोरस दलहनी फसलों में जड़ों के ग्रंथियों के निर्माण के लिए जरूरी है। इसी प्रकार जो लहसुन की जड़ें विकसित नहीं हो पा रही थे, विकसित होने में प्रॉब्लम थी या समाप्त हो रही थी, जड़ें भी विकसित होगी और जो अपना लहसुन का आकार और साइज भी बढ़ेगा, वो वजन भी बढ़ता है। इसका स्प्रे करेंगे तो लहसुन में पोटास और सल्फर और फास्फोरस, इसमें कुछ मात्रा में सल्फर भी होता है, तो तीनों तत्व की एक कृति हो जाती है। लहसुन कंद बनने की स्टेज में आप इसका स्प्रे करें। जो दिन, कितने दिन बाद करना है तो कम से कम सत्तर दिन बाद, साठ से सत्तर दिन बाद आपके आप इसका स्प्रे करें। तो अपने को कितना लेना है प्रति एकड़, एक के जी एक सौ पचास लीटर में स्प्रे करें आप लहसुन के ऊपर। तो कंद बनते समय पोटास और सल्फर की बहुत अति आवश्यकता होती है। कंद का आकार और साइज वजन बढ़ेगा। तो किसान भाई इसको खरपतवार या किसी भी कीटनाशक के साथ आप स्प्रे कर सकते हैं। तो किसान भाई किसी फसल का उत्पादन उसकी स्प्रे की मात्रा सही डोज के ऊपर निर्भर करता है। इस वीडियो को दूसरे किसान भाइयों के साथ शेयर जरूर करें ताकि उन्हें भी समय रहते जानकारी मिल सके। और इसी प्रकार की खेती बाड़ी के नए नए अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।